Manisha Koirala ने बताया कि किस तरह से उनके टाइम पर इंडस्ट्री में फेकनेस बहुत ज़्यादा चलती थी। एक्ट्रेसेस के प्रति सिर्फ सेक्सिस्ट सोच चलती थी। अगर कोई एक्टर है, हैंडसम है और वो तीन चार गर्लफ्रेंड रखता है तो उसे सब माचो कहा करते थे, उसे स्टार की नज़रों से देखा करते थे। लेकिन ऐसा कोई लड़की कर ले तो उसे जज किया जाता था। Manisha Koirala ने यह भी कहा कि अगर किसी लड़की का उस टाइम बॉयफ्रेंड होता था तो उसे अनप्रोफेशनल समझा जाता था। मनीषा ने इस तरह के जजमेंट से काफ़ी सामना किया है। उन्होंने ये भी बताया कि वो झूठ बोलने में विश्वास नहीं रखती है। उनका बॉयफ्रेंड है तो है, वो ड्रिंक कर रही है तो कर रही है, लेकिन उनके आसपास लोग उन्हें ऐसा पब्लिकली बताने से मना करते थे। उन्होंने कहा कि अगर पार्टी में मैं गई हूँ और मैं वॉडका पी रही हूँ तो मुझे कहा जाता था कि आप ये मत बताओ कि आप वॉडका पी रहे हो, आप बोलो कि ये तो कोक है या मैं कॉफ़ी पी रही हूँ। Manisha Koirala का कहना है कि तब उनकी मदर ने उनकी मदद की और उनकी मदर ने कहा कि तुम जो कर रही हो तुम वही कहो, झूठ मत बोलो। अगर तुम वॉडका पी रही हो तो तुम वॉडका ही बोलो, अगर तुम किसी को डेट कर रही हो तो बोलो कि तुम डेट कर रही हो। Manisha Koirala अपने टाइम की काफ़ी बोल्ड एक्ट्रेस थी और मनीषा ने अक्सर अपनी कॉम्पिटिटिव एक्ट्रेसेस के बारे में या अपने रिश्तों के बारे में बात की। हालांकि इस वजह से उन्हें काफ़ी खामियाजा झेलना पड़ा। उन्हें एक टाइम पर कंट्रोवर्शियल एक्ट्रेस भी कहा गया और बहुत सारा काम उनके हाथों से भी गया।